हेलो फ्रेंड्स, मैं हूँ दीप्ति। मेरी यूट्यूब चैनल learnwithme में आप सबका स्वागत है। फ्रेंड्स, आपको अगर आज की मेरी ये रेसिपी पसंद आए तो प्लीज़ लाइक कर देना। अपने बैकयार्ड से आज ही मैंने दो लंबी लौकी हार्वेस्ट की, तो मैंने सोचा चलिए हलवा बनाते हैं। लौकी को यहाँ पर मैंने पील करके ग्रेट कर लिया है। अभी एक कढ़ाई में मैं घी ले लूँगी। सब सामान मैंने अप्रोक्सीमेटली ही लिया है। घर में हम कोई भी चीज़ बनाते हैं तो नाप तोल के नहीं बनाते। घी अच्छे से गर्म हो जाए उसके बाद हम इसमें ग्रेट की हुई लौकी डाल देंगे। इसे घी में अच्छी तरह सोते करेंगे। यहाँ पर मैंने मावा ले लिया है, उसको मैं ग्रेट करके साइड में रख दूँगी। ऑलमोस्ट सीख गई है तो हम इसमें दूध डाल देंगे। मैं यहाँ पर मावा का इस्तेमाल कर रही हूँ, तो दूध जो रेगुलर घर में आता है वही इस्तेमाल किया है। इस दूध में अभी हम लौकी को पकने देंगे। थोड़ी देर उसको मैं ढककर रख दूँगी। हमारी लौकी अच्छे से पके तब तक मैंने यहाँ पर थोड़े से काजू बादाम ले लिए हैं, उसको मैं छोटे टुकड़ों में कट कर लूँगी। थोड़ी सी इलायची ले ली है, उसका मैंने पाउडर बना लिया है। तब तक यहाँ हमारी लौकी पक गई है तो मैं इसमें चीनी डाल दूँगी। आप जितना मीठा खाना पसंद करते हो उस हिसाब से चीनी डाल सकते हो। अभी चीनी पानी छोड़ रही है। जब तक पूरा पानी सूख जाएगा तब तक इसको हम चलाते रहेंगे। इसके बाद मैं यहाँ पर डाल रही हूँ जो हमने घीस के रखा है वो मावा। मावा डालने से हलवा का स्वाद सौ गुना बढ़ जाता है। लेकिन अगर घर में मावा नहीं है तो आप कंडेंस मिल्क का भी इस्तेमाल कर सकते हो। अगर कंडेंस मिल्क का इस्तेमाल करते हो तो चीनी उस हिसाब से डालिएगा। अब इसको हमें तब तक पकने देना है जब तक अच्छे से मिश्रण गाढ़ा ना हो जाए। यहाँ पर मैं ग्रीन फूड कलर थोड़ा सा डाल रही हूँ। ये ऑप्शनल है, लेकिन इससे हलवा का कलर बहुत ही अच्छा आता है। तो अगर आप बनाओ और अगर उसमें कलर डालना ना चाहो तो आप ऐसा कर सकते हैं। अभी मैं इसमें इलायची का पाउडर डाल दूँगी। इलायची डालने से इसमें खुशबू बहुत अच्छी आती है। बादाम और काजू मैं यहाँ पर ऐसे ही डाल रही हूँ, अगर आप चाहो तो रोस्ट करके भी डाल सकते हो।
फ्रेंड्स, इस गर्मी में Lauki ka halwa ज़रूर बनाना। लौकी हमारे शरीर के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद है। कई बार लोग लौकी की सब्जी खाना पसंद नहीं करते, लेकिन हलवा सबको अच्छा लगता है। तो समझ गए ना, लौकी किसी भी स्वरूप में खाए, हेल्थ बेनिफिट वही रहेंगे। यहाँ पर हमारा हलवा रेडी है, तो मैं एक मोल्ड ले लूँगी, उसको ग्रीस करके इसमें हम डाल देंगे। मिश्रण को सब जगह अच्छे से फैलाकर इसको हम ठंडा होने के लिए रख देंगे। हलवा पूरी तरह से ठंडा हो जाए उसके बाद ही हम उसमें कट लगाएंगे। तो आशा है फ्रेंड्स कि आपको मेरी ये Recipe ज़रूर पसंद आई होगी। अगर पसंद आती है तो प्लीज़ लाइक कर देना। हलवा पूरी तरह से ठंडा हो चुका है, तो मैंने यहाँ पर कट लगा लिए हैं। देखते ही मुंह में पानी लाने वाला हलवा कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताना। धन्यवाद।